नमस्ते एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूँ कोमल। आज का वीडियो एक सिंपल सा वीडियो है और मैं आ गई हूँ अपने गार्डन में। होली की जो थकान है ना, वो अभी नहीं मिटी है, लेकिन हम लौट चुके हैं अपने गार्डन की तरफ। और आज के वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे गार्डन में जो विंटर वाले प्लांट है उनकी क्या हालत है, प्लस हम किन किन तैयारी, किस किस तरीके की तैयारियां कर रहे हैं अपनी आने वाली समर के लिए। तो ये सामने आपको दिख गया मेरा बुद्धा जो है फ्रंट एरिया, जो कि मेन एरिया है, और यहाँ पर बड़ा ही सुकून मिलता है, बड़ा अच्छा लगता है। देखिए यहाँ पर मनी प्लांट है और देखिए अब मैं प्लांट दिखा रही हूँ आपको। तो देखिए ये जो हमारे डहेलिया के प्लांट है ना, बिल्कुल अभी आपको इसकी गर्मी का पता चलेगा। देखिए सार बहुत सारी बर्ड्स निकल रही थी और इसमें भी निकल रही थी काफ़ी सारी बर्ड्स, देखिए। लेकिन होता है ना, देखिए कैसे मकड़ियों ने भी जाला बना लिया, उन्हें भी मालूम है कि अब इनका खेल ख़त्म है। तो देखिए इस तरीके से मेरे डहेलिया सूख चुके हैं। और गर्मी का जो अंदाज़ा मैंने कहा था कि किस तरीके की गर्मी हमारे यहाँ पड़ती है, ये मार्च है, लेकिन जून जुलाई वाली गर्मी आपको यहाँ पर दिख जाएगी। तो देखिए आपको मकड़ी भी दिख गई <laughs> जिसके ये कारनामे हैं। तो दोस्तों अब आप देखिए आवाज़। तो जैसा कि आपने देखा कि फ्लावर बिल्कुल जैसे नहीं गैस पर रख के किसी चीज़ को हम ड्राई करते हैं उस तरीके की हालत हो चुकी है। और जल्दी ही मैं अपने सारे गमले हटा दूंगी। और रेनुकुलस की भी देखिए हालत बहुत ख़राब हो गई है, उसको अगले साल के ग्रो सेफ कैसे रखना है इन दोनों ही प्लांट को नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। अच्छा जो पेंजी है ना वो थोड़े दिन तक सर्वाइव कर जाता है, ये करीब मार्च अप्रैल तक या अप्रैल पंद्रह से बीस अप्रैल तक ये टिकेगा। इधर के प्लांट देखिए कुछ इस तरीके से हैं। डॉग फ्लावर भी, ये नए तरीके के डॉग फ्लावर मैंने आपको दिखाए थे ना, तो इसमें और इसमें अंतर आपको साफ पता चल जाएगा, वो इम्पोर्टेंट है। और ये सिंपल वाले जो हमारे डॉग फ्लावर होते हैं वो है, तो इनकी भी कंडीशन बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन हाँ ये वाले जो प्लांट है हमारे ये अप्रैल तक चल जाएंगे। और इधर आपको मेरा ये नस्टेशियम दिख गया जो कि ख़राब हालत में है। और हाँ नस्टेशियम के बीज आप तभी कलेक्ट करें, जैसे कि आपको दिख रहे होंगे काफ़ी सारे बीज, लेकिन उनके पके हुए की पहचान क्या है, जैसे ही आपने ये हाथ में लेंगे ना, देखिए ये हाथ में नहीं आया, इसका मतलब ये कच्चा है। एक बीज यहाँ आपको दिखाऊंगी तो देखिए एकदम से आकर गिर भी गया है ना। तो जैसे ही जैसे ये है बीज, अब देखते हैं, देखिए ये हाथ में एक आया है पर एक नहीं आया है, तो एक का है साइन कि ये तैयार हो चुका है, इसको हम सेव करने के लिए रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे भी एक पड़ा हुआ है और पिछले साल तो मेरे ये खो गए थे बीज, लेकिन इस साल मैं इनको सही से रखूँगी। और देख पिटूनिया भी हालत ज़्यादा अच्छी नहीं है। यहाँ हमारे दिख गए देखिए कैसे भरे हुए हैं। अभी तक मैं इसको नया गमला नहीं दे पाई हूँ। देखिए इसमें होल है, लेकिन गमले जो होते हैं ना हमारे छोटे शहर में बोनसाई के लिए गमले नहीं मिलते हैं, तो मैं सोच रही किसी ट्रिप पे जाऊँ, बाहर जाऊँगी तो मैं इनके लिए गमले लेकर आऊँगी। और ऑनलाइन में लेने से बहुत ज़्यादा बचती हूँ क्योंकि समझ में नहीं आता कि कैसी क्वालिटी हो। जैसे कि हम कपड़े होते हैं ना, कपड़ों के मामले में मेरी यही है कि मैं ऑनलाइन कभी नहीं ख़रीदती, मुझको विश्वास नहीं होता। और प्लांट के मामले में भी जो है ना, बीज हुए या पॉट्स हुए, मैं तभी आप लोगों के साथ में रिव्यू करती हूँ जब बेस्ट क्वालिटी मुझे मिलती है। और इस यहाँ पर जो हमारा ये जो कॉर्नर है, बुद्धा कॉर्नर, ये इसकी कंडीशन कुछ ऐसी है। आपको ये वाले प्लांट दिख गए और यहाँ ये जो प्लांट है खूब अच्छे से हो रहे हैं। नीचे भी आपको दिखा देती हूँ। और ये जो डेंथस वगैरह है ये जा रहे हैं। ये वाला प्लांट तो मेरा सदाबहार सा हो गया है। देखिए ये पिछले साल अप्रैल में अपने बर्थडे पे ही मैंने लिया। ओह सॉरी, बहुत ही इसमें कांटा भी है, कांटे भी होते हैं, मुझको तो आज पता चला, मेरी उंगली में चुभ गया। तो बर्थडे पे लिया था, तब से ये बचा चला आ रहा है। अच्छा ये वाले जो गजानिया होते हैं ना, गजानिया आप लगाइएगा, अगर आपकी हल्की ठंडक साल भर रहती है तो ये साल भर बचे रह जाएंगे। और इधर दिख गया आपको हमारे कनेर के, और इस तरीके से बहुत से छोटे बड़े प्लांट हैं जो बचे रह गए लेकिन ख़त्म हो रहे हैं। और देखिए जो हमारा मैंने खाद दे दी थी ना, एक बहुत अच्छी खाद मैंने लगाई है, वो आपके साथ में शेयर करूँगी। आप पूरी गर्मियों सर्दियों बारिश में दे सकते हैं। तो मेरा जैसी मैंने खाद दी, मेरा जो ये मिर्च का पौधा है फिर से हरा भरा हो गया। और देख रहे हैं आप इसमें खूब सारे बीज भी आ रहे हैं। अभी मैंने एक इसमें हरी मिर्च भी, हाँ ये देखिए हरी मिर्च भी देखी थी, तो ये मेरा प्लांट बचा रह गया। और अब जो हमें तैयारी करनी है वो है ग्रीन नेट की। और अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा धूप गर्मी भी नहीं पड़ती फिर भी आप ग्रीन नेट ज़रूर लगाइएगा। और ग्रीन नेट जो है वो मेरे यहाँ आप एरिया देख सकते हैं काफ़ी बड़ा है। तो पिछले दो बार मैं ग्रीन नेट ले चुकी हूँ लेकिन पूरा नहीं होता। तो मैं सोच रही हूँ कि 40 मीटर लूँ और 20-20 मीटर का हाफ करवा के उनको जोड़कर पूरा एरिया मैं कवर कर सकती हूँ। लेकिन जैसे कि आप देख रहे हैं ऊपर जाल भी लगा है बंदरों से बचने के लिए, और इसके बावजूद भी मुझे ग्रीन नेट लगाना पड़ता है। इधर हमारे बोगनवेलिया आपको दिख गए, और जो मधुमालती ना वो मैंने ऊपर हैंग करवा दी है। तो अगली वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी डहेलिया रेनुकुलस की जड़ें आप कैसे सेव कर सकते हैं। रेनुकुलस के लोग बल्ब बोलते हैं लेकिन इसके बल्ब नहीं होते, जड़ें बची रह जाती हैं। तो मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आपको सेव करनी है। और जो भी मैं ग्रीन नेट खरीदूंगी उसके जो प्राइस हैं इस समय पर चल रहे हैं। हालांकि मैं पहले भी ग्रीन नेट के बारे में आप लोग के साथ में जानकारी साझा कर चुकी हूँ कि किस क्वालिटी का ख़रीदना चाहिए, कैसे कैसे मौसम के हिसाब से, और जल्दी ही अगले वीडियो में भी आपको ये देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये था एक छोटा सा वीडियो, छोटी सी जानकारी जो मैंने आपके साथ में शेयर की। फिर से मिलेंगे किसी नई टॉपिक नई जानकारी साथ में। तब तक के लिए thank you and thanks for watching. और प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और ऐसे ही वीडियो के लिए मेरे साथ में जुड़े रहना। Thank you and bye bye.